Hello friends, welcome to swingtrade. Friends, आज हम बात करेंगे spandana sphoorty फाइनेंस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट भी चेक करेंगे, उसी बेस पे टेक्निकल चार्ट भी हम चेक करेंगे, उस बेस पे हम डिसीजन लेंगे कि ये स्टॉक में अभी पोजीशन बना सकते हैं, रिस्क रिवार्ड रेशियो जो है हमारा फेवर में है कि नहीं है। अगर किसी के पास में हायर लेवल पे वो स्टॉक है तो उनको क्या करना चाहिए उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। तो सारी चीज़ बात करने से पहले हम मैं आपको ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप अगर इस चैनल पे नया है तो अगर आपके होल्डिंग में, आपके डीमैट होल्डिंग में अगर ये सब स्टॉक है तो आप ज़रूर थोड़ा सा एनालिसिस कर लीजिए। ये वीडियो को देख के अपना स्टॉक का एनालिसिस करके तो थोड़ा सा मन बना सकते हैं कि वो स्टॉक में क्या करना चाहिए। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, स्टॉक प्राइस जब ten percent twenty percent fall हो जाता है उस टाइम पे हमारा मन में काफ़ी सारा नेगेटिव थॉट्स आ जाता है। क्योंकि जब हम बाय करके चलते हैं उस टाइम पे हम तो सोच लेते हैं कि ये Multibagger स्टॉक है, हमें ट्वेंटी परसेंट का बेनिफिट मिल जाएगा थ्री मंथ्स में, सिक्स मंथ्स में, वन ईयर में। लेकिन जब ट्वेंटी परसेंट फॉल होता है या तो फिर टेन परसेंट का फॉल आ जाता है, उसी टाइम पे हमारा पेट में फिर दर्द होना चालू हो जाता है। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर कोई भी स्टॉक हमने लिया है तो स्टॉक में अगर हमने पोजीशन बनाया है, थोड़ा सा एनालिसिस करके पोजीशन बनाया है, ठीक है, जो कि सपोर्ट प्राइस पे अगर बाय किए हैं और टू हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के नीचे बाय किए हैं, अगर अच्छा सा स्टॉक है तो कंपनी के ऊपर डेट नहीं है, कंपनी के ऊपर प्लेज नहीं है और कंपनी प्रॉफिटेबल कंपनी है, ये सारा पैरामीटर अगर हमने चेक करके लिया है उसके बावजूद भी हमें लॉस हो रहा है, मतलब टेन परसेंट अगर करेक्शन हो जाता है उस स्टॉक का प्राइस हम लेने के बावजूद, तो फिर, फिर हमें उस टाइम पे होल्ड करना ही है। इसका कोई रीज़न नहीं है कि हम उस टाइम पे सेल करके निकल जाएंगे। मैं ये रूल्स फॉलो करता हूँ। अगर आप अगर चाहते हैं कि कोई स्टॉप लॉस वगैरह सेट करके रखेंगे आप कर सकते हैं, आपके लिए कोई रूल्स के लिए मैं कुछ मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं जो फॉलो कर रहा हूँ वही चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। अगर आप सोचते हैं कोई एक स्टॉक बाई करके चले हैं तो चलने के बाद में अगर टेन परसेंट का फॉल आ गया, वहाँ पे आपका फोर्टी परसेंट का गेन आपको मिलने का उम्मीद है, लेकिन आपको वहाँ पे टेन परसेंट आप रिस्क भी नहीं ले सकते हैं, ठीक है। टेन परसेंट अगर नीचे, नीचे आ जाता है स्टॉक बाय करने के बाद में, फिर भी आप होल्ड नहीं कर सकते हैं, तो फिर आप स्टॉप लॉस सेट कीजिए करके चलिए। लेकिन मेरा जो कहना है स्टॉप लॉस तो बिल्कुल swingtrade में कोई अलाउ नहीं है, क्योंकि हम उसी हिसाब से स्टॉक सिलेक्ट करते हैं जहाँ पे स्टॉप लॉस का कोई गुंजाइश नहीं होता है। अगर स्टॉप लॉस हम रखेंगे हर एक स्टॉक में, अगर हमारे हमें मतलब स्टॉप लॉस कभी भी टूट सकता है, उसका कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि स्टॉप लॉस होता है मतलब हिट होने के लिए, ठीक है। तो आप ना देख लीजिए, अगर आपको लगता है कि आपको लॉस हो रहा है, आपको स्टॉप लॉस लगाना चाहिए कोई भी स्टॉक में, अगर ट्वेंटी परसेंट का फॉल और टेन परसेंट का फॉल आ जाता है तो फिर आप लगा सकते हैं। नहीं तो मैं तो उस, उस टाइम पे मैं अपॉर्चुनिटी देखता हूँ वो स्टॉक को, क्योंकि जहाँ पे हमने ऑलरेडी थर्टी परसेंट का करेक्शन में बाय करके चले हैं, उसके बावजूद भी हमें दस परसेंट का फॉल मिला है, तो मैं उस टाइम पे और अकुमुलेशन कर सकता हूँ, वहाँ पे अकुमुलेट और भी कर सकता हूँ। ऐसा नहीं कि उस टाइम पे सेल करके मैं, मैं निकल जाऊंगा, ऐसा नहीं है। अगर कोई भी स्टॉक मैं अपना पोर्टफोलियो में रखता हूँ, अपना पोर्टफोलियो उसी हिसाब से डाइवर्सिफिकेशन करके रखता हूँ कि अगर किसी भी स्टॉक में मुझे टेन परसेंट का फॉल मिले तो उस टाइम पे मैं एक अपॉर्चुनिटी की तरह उसको देखता हूँ। जैसे कि हमने एजिस लॉजिस्टिक का वीडियो बनाया, उसके बावजूद भी टेन परसेंट का फॉल आया है। ऐसा नहीं है कि किसी स्टॉक में फॉल नहीं आएगा, कैसा स्टॉक में थर्टी परसेंट का भी फॉल आ सकता है, ठीक है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कोई स्टॉक में फॉल नहीं आएगा कि आपने ले लिया, आप लेने के बाद में आप कोई भगवान बन गए, आप लेने के बाद में कोई मतलब स्टॉक फॉल नहीं होगा। ऐसा होता है तो फिर हर कोई मतलब एफडी में पैसा नहीं रखता, हर कोई stockMARKET में आके लगा देता है, ठीक है। जहाँ पे एफडी में साल का इंतजार करके हमें फाइव परसेंट का गेन मिलता है, यहाँ पे तो एक एक हफ्ते में फाइव परसेंट टेन परसेंट का गेन मिल जाता है। कल मैंने वीडियो बनाया था ना, आपने देखा होगा, कल मैंने इसका वीडियो बनाया था, ठीक है, इसका एडवांस एंजाइम के बारे में। आज देख लीजिए ये स्टॉक में थर्टीन परसेंट का गेन मिला है। लेकिन ऐसा जब सिचुएशन आता है ना, वो गेन को निकल जाना चाहिए लेके मेरे हिसाब से, क्योंकि मैंने यहाँ पे इमीडिएटली प्रॉफिट बुकिंग किया, क्योंकि मुझे कोई दूसरा चीज़ सोचना ही नहीं है। जहाँ पे मुझे एक दिन में मुझे एक थर्टीन परसेंट का गेन मिल जाए, जहाँ पे टेन परसेंट का गेन मिल जाए, उस टाइम पे मुझे सोचना नहीं होता है। क्योंकि जहाँ पे हमारा टारगेट हमें मिला था कि थ्री मंथ्स में हमें ट्वेंटी परसेंट का गेन लेना है, तो जहाँ पे उस हिसाब से वन डे में हमें थर्टीन परसेंट का गेन मिलता है, उस टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग करना मुझे सही लगता है। लेकिन आप अपना डिसीजन खुद ले सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जब STOCKMARKET में आप खुद इन्वेस्ट करते हैं तो उस हिसाब से आपका डिसीजन भी आप खुद लेना ज़रूरी है, क्योंकि किसी भी स्टॉक में कुछ भी हो सकता है, इसमें कोई गारंटी नहीं है कि फॉल नहीं आएगा या तो फिर टारगेट। देखिए हमने यहाँ पे लिया, यहाँ पे टेन परसेंट का हमें प्रॉफिट मिला, मैंने कैपलिन में बताया था, कैपलिन में बताने के बाद में देख लीजिए आपके सामने है। मैं जो स्टॉक आपको बताता हूँ आपको लगता होगा कि मैंने कोई नोट करके नहीं चलता हूँ, हर एक स्टॉक का डिटेल्स मेरे पास में है। जब यूट्यूब में पोस्ट करता हूँ मेरा होल्डिंग भी होता है, ऐसा नहीं कि मैं होल्डिंग नहीं बनाता हूँ। यहाँ पे देखिए फोर्टी थ्री परसेंट का गेन मिला है कैपलिन में, आप जाके वीडियो देख सकते हैं ना, आपके सामने प्रूफ है, ठीक है। यहाँ पे कोई मैं हवाबाजी की बात नहीं कर रहा हूँ या तो फिर झूठ बोल नहीं रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे कोई मैं झूठ बोलने के लिए नहीं आया हूँ। देखिए कैपलिन पॉइंट है, ठीक है ना, तो फिर मैं पेड प्रमोशन यहाँ पे कर रहा हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे देखिए, या तो मैं तो बिल्कुल इंट्राडे को प्रमोट ही नहीं करता हूँ, तो फिर उसमें मतलब शौक होने का क्या मतलब वजह है। तो यहाँ पे देखिए मैंने वीडियो बनाया था ईस्टर में, ईस्टर का वीडियो बना के पोस्ट किया हूँ नहीं किया हूँ, आप बताइए। जिन्होंने वीडियो देखा है वो लाइक ज़रूर कीजिए। ईस्टर में मैंने वीडियो बनाया कि नहीं बनाया, अगर, अगर आप रेगुलर व्यूअर है, मेरा चैनल पे रेगुलर व्यू करते हैं, तो आप ज़रूर अभी उस वीडियो पे लाइक कीजिए। अभी ये जो वीडियो बना रहा हूँ वीडियो पे लाइक कीजिए कि मैंने ईस्टर का पोस्ट किया था कि नहीं किया था। यहाँ पे देखिए मैंने पोस्ट कर पोस्ट किया हूँ, पोस्ट करने के बाद में आज देखिए कितना अच्छा सा गेन दे रहा है। यहाँ पे देखिए कितना परसेंटेज वहाँ पे मिला है, ईस्टर का कहाँ पे गया, इधर है, ट्वेल्व परसेंट का गेन मिला है हम वीडियो बनाने के बाद में। तो ऐसा मतलब हर एक स्टॉक में ट्वेल्व परसेंट मिल जाएगा इमीडिएटली, कोई गारंटी नहीं है। किसी स्टॉक में थोड़ा टाइम लग सकता है, किसी स्टॉक में थोड़ा सा जल्दी ही गेन मिल सकता है। देखिए डोंट मिस ईस्टर का मैंने बनाया था वीडियो, ठीक है। अगर आपने देखा है वीडियो जरूर लाइक कीजिए, ठीक है। तो आपका एक लाइक मुझे मोटिवेशन बिल्ड करता है अच्छा से एक वीडियो बनाने के लिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि कौन सा स्ट्रैटेजी है बिल्कुल आपको लॉस नहीं होगा, ऐसा स्ट्रैटेजी अगर आप जानना चाहते हैं, ये वीडियो को लाइक कीजिए। जब हंड्रेड लाइक्स आ जाएगा तो उसी बेस पे मैं एक वीडियो बना के बताऊंगा कि कौन सा स्ट्रैटेजी अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको लॉस तो लॉस मतलब नहीं होगा, ऐसा कोई गारंटी नहीं है।
आपका लॉस को आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। आपका जो, आपका जो एम है थर्टी परसेंट का जो एम है, थर्टी फाइव परसेंट का जो एम है, आपका तीन साल में आपका पोर्टफोलियो डबल करना है, वो कैसे करना है वो स्ट्रैटेजी में बता के आपको एक पोर्टफोलियो बिल्ड करने में मदद कर सकता हूँ, इतना मैं कर सकता हूँ, ठीक है। ये वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, अगर आपका एक लाइक आएगा तो हंड्रेड लाइक्स में वो वीडियो बना के पोस्ट कर देंगे, जो कि आपको एक बहुत अच्छा सा गेन मिल सकता है। पोर्टफोलियो में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, डरने का कोई रीजन भी नहीं है। फ्रेंड्स, किसी ने भी कोई स्टॉक लिया है अगर लॉस में चल रहा है, मेरा वही उसको रिक्वेस्ट है, कोई लोन पे नहीं लाया है, ठीक है, बिल्कुल बिंदास होल्ड कीजिए, आपको आपका प्राइस मिल जाएगा, ठीक है। जो भी वीडियो मैंने बनाया हूँ, इंडिविजुअली कोई वीडियो के बारे में बात नहीं करूँगा, देख लीजिए, ठीक है। और जहाँ पे इमीडिएटली आपको गेन मिल रहा है वो गेन लेके निकल जाइए वो स्टॉक से। आज हम बात करेंगे spandana फाइनेंस के बारे में। ये कंपनी में देखिए, एक स्मॉल कैप कंपनी है, फोर थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है। और कंपनी में अगर हम देखते हैं, देखते हैं तो प्लेज परसेंटेज भी जीरो है। ऑल टाइम जो हाई था फोर्टीन हंड्रेड का ऑल टाइम हाई था। अभी जो करंट प्राइस चल रहा है यहाँ पे देखिए सिक्स ट्वेंटी थ्री पे चल रहा है, मीन्स अभी अच्छा सा करेक्शन पे हमें स्टॉक अवेलेबल है। ये क्या करते हैं कि इनका लोन होता है माइक्रो फाइनेंस बिजनेस पे, ठीक है। तो यहाँ पे माइक्रो फाइनेंस लोन प्रोवाइडिंग करते हैं, स्मॉल इंडस्ट्रीज़ को अर्बन में और रूरल में लोन प्रोवाइड करते हैं, एनबीएफसी में कामकाज करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम जाके देखते हैं क्वार्टरली रिजल्ट, देखिए क्वार्टरली रिजल्ट में जो सेल्स हुआ है फोर थर्टीन करोड़ का अभी हुआ है, जो कि लास्ट जून में थ्री हंड्रेड नाइनटीन करोड़ का था। इस बेस पे अगर हम जाके यहाँ पे प्रॉफिट देखते हैं, नेट प्रॉफिट यहाँ पे फिफ्टी फाइव करोड़ का था, अभी फोर्टी एट करोड़ का है। मतलब कंपनी तो प्रॉफिटेबल है, ऐसा नहीं कि लॉस है। अभी बैंक तो अभी प्रॉफिटेबल है। तो इसी बेसिस पे अगर हम लास्ट फोर क्वार्टर का देखते हैं वन ट्वेंटी टू करोड़ का जो कि प्रॉफिट आया है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर हम जाके यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे रिजर्व देखते हैं, रिजर्व देखिए छब्बीस सौ करोड़ का रिजर्व है, छब्बीस सौ बावन करोड़ का रिजर्व है। तो इस बेसिस पे कंपनी में कोई इतना प्रॉब्लम भी नहीं लग रहा है। जहाँ पे हम प्रमोटर का होल्डिंग भी देखते हैं, सिक्सटी टू परसेंट का प्रमोटर का होल्डिंग है, एफ आई ए का इलेवन परसेंट का होल्डिंग है और डी आई ए का फोर पॉइंट फाइव परसेंट का होल्डिंग है, पब्लिक के पास में ट्वेंटी टू परसेंट का होल्डिंग है। <clears throat> तो इसी हिसाब से प्रॉफिटेबल है, माइक्रो फाइनेंस बिजनेस है, प्रॉफिटेबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन स्मॉल जो स्मॉल इंडस्ट्रीज है, जहाँ पे स्मॉल कैप वगैरह में थोड़ा सा काफ़ी करेक्शन हुआ है, तो ये स्टॉक भी अभी करेक्शन पे अवेलेबल है। तो अभी ये कि अपॉर्चुनिटी की तरह हमें नज़र आता है, ठीक है। आप अपना डिसीजन खुद कर लीजिए, आपको लेना है कि नहीं लेना है। मैं कोई आपको यहाँ पे एजुकेशनल पर्पज़ के लिए वीडियो बना रहा हूँ, ऐसा कोई मैं आपको कंपलसरी नहीं बोल रहा हूँ कि ये स्टॉक में पोजीशन बनाइए। आपका अगर दिल को इतना ये प्रॉब्लम है कि नहीं हमें फल नहीं आना चाहिए, तो आप ऐसा कीजिए, तो आप कोटक महिंद्रा जैसे बैंक में पोजीशन बनाइए, हिंदुस्तान यूनिलीवर जैसा कंपनी में पोजीशन बनाइए। मेरा कहने का मतलब क्या है, लार्ज कैप में आप पोजीशन बनाइए, ठीक है। ऐसा नहीं कि लार्ज कैप का स्टॉक मैंने बताया नहीं हूँ, लार्ज कैप का भी काफ़ी सारा स्टॉक है। देखिए मैंने यहाँ पे क्यों, मैं हमेशा क्यों वही एक चीज़ जिक्र करता हूँ, आईसीआईसीआई लोम्बार्ड का मैंने बताया ना, ठीक है। यहाँ पे इतना ज़्यादा फॉल नहीं आएगा क्योंकि ये लार्ज कैप स्टॉक है, ठीक है। मैंने हिंदुस्तान sorry H D F C M C का बताया, वहाँ पे इतना ज़्यादा फॉल नहीं आएगा। यहाँ पे पेट्रोनेट का बताया, वहाँ पे इतना ज़्यादा फॉल नहीं आएगा, क्योंकि सब mid cap large cap stock है स्टॉक है। तो मैंने यहाँ पे हनी ऑयल ऑटोमेशन का भी बनाया, ये आपने नहीं देखा होगा शायद, मुझे लगता है, क्योंकि महंगा शेयर है ना, तो इसीलिए कोई इसके ऊपर नज़र नहीं डालता है, ठीक है। जो जो स्टॉक का वैल्यू थोड़ा कम है वहीं पे हम पोजीशन बना लेते हैं, लेकिन ये स्टॉक के ऊपर किसी का नज़र नहीं जाता है। लेकिन ये Multibagger स्टॉक है, एक महीना पहले मैंने बना के भी पोस्ट किया हूँ। ये सब स्टॉक में अगर आप पोजीशन बनाएंगे ना, आपको डरना भी बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इसमें इतना ज़्यादा फॉल नहीं आ सकता, क्योंकि ये स्मॉल कैप नहीं है। जहाँ पे हम स्मॉल कैप में पोजीशन बनाते हैं तो वहाँ पे थोड़ा सा फॉल आ सकता है, ठीक है, ये भी आप समझा कीजिए। देखिए आपका ये यहाँ पे हीरो मोटोकॉर्प बनाया, तो यहाँ पे इतना बड़ा फॉल कहाँ आएगा, इतना ज़्यादा फॉल यहाँ पे नहीं आ सकता, वो भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। जहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा गेन लेना है वहाँ पे थोड़ा ज़्यादा पेन भी लेना पड़ेगा, ठीक है। जहाँ पे हम बैंकिंग में हमें फाइव परसेंट का गेन मिलता है एक साल में, यहाँ पे हमने जब लिया है थर्टी परसेंट का हमें टारगेट रख के चले हैं, तो बिंदास होल्ड कीजिए ना, क्या प्रॉब्लम है, एक साल होल्ड कीजिए, अगर नहीं मिलता है तो फिर बताओ कि हमें नहीं मिला, एक साल हमने होल्ड किया, हमें हमारा प्राइस नहीं मिला। ऐसा थोड़ी है कि डेली ओपन करके डीमैट अकाउंट में डेली देखेंगे कि हमारा प्राइस बढ़ रहा है या कम हो रहा है, डेली बढ़ रहा है कि कम हो रहा है। swingtrade लिया है कि डेली सेल करने के लिए, ऐसा तो नहीं है ना। होल्ड करके रखिए, थ्री मंथ्स बताया हुआ है, थ्री मंथ्स होल्ड कीजिए, सिक्स मंथ्स होल्ड कीजिए, वन ईयर होल्ड कीजिए। आपका जो एम है फोर्टी परसेंट का गेन आपको वन ईयर में चाहिए, थर्टी परसेंट का गेन आपको वन ईयर में चाहिए, आपका पोर्टफोलियो तीन साल में डबल करना है। मेरा बताने का वजह क्या है, ये सब पॉसिबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ये जो पॉसिबल मेरे साथ में हो रहा है आपके साथ में भी पॉसिबल होगा, लेकिन वही चीज़ है, आप अगर बात मतलब बराबर सुनेंगे नहीं, पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन नहीं करेंगे, तो फिर आपके साथ में प्रॉब्लम हो सकता है, उसको हम कुछ नहीं कर सकते। आपके हाथ में ट्रिगर है, आपको कैसे बाय करना है, डाइवर्सिफिकेशन। कोई एक स्टॉक में आप एक लाख लो, एक लाख लगा देंगे, कोई एक स्टॉक में पाँच परसेंट मतलब फाइव फाइव थाउजेंड लगाएंगे, तो वो चीज़ तो वो तो आपको देखना पड़ेगा ना, उसमें तो मेरा कंट्रोल कहाँ पे है। तो आप जिस हिसाब से करेंगे उसी हिसाब से आपको रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। आपके हाथ में ट्रिगर है, आप जैसे यूज करेंगे वैसे ही आपको मिलेगा। तो मैं यहाँ पे आपको एजुकेशन दे रहा हूँ, मैं यहाँ पे बता नहीं रहा हूँ कि आप ये स्टॉक ले लो, ठीक है। आप खुद का एनालिसिस करके लीजिए, अगर लॉस होगा तो आपको होगा, प्रॉफिट होगा तो आपको ही होगा। आपके प्रॉफिट में मेरा कोई हिस्सेदारी नहीं है, आपके लॉस में भी मेरा कोई हिस्सेदारी नहीं है। मेरा बताने का वजह वही है, ठीक है। काफ़ी सारा फ्रेंड्स वही बता रहे थे कि क्या करेंगे क्या करेंगे, अभी कौन सा स्टॉक में पोटेंशियल है कि अच्छा गेन मिल सकता है। मैंने तो बताया कि यही स्टॉक में पोटेंशियल है, ले सकते हैं। देखिए मैं जो भी बता रहा हूँ वो स्टॉक मैं लेता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं नहीं लेता हूँ, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूँ क्या है, आप खुद का भी थोड़ा सा रिस्क रिवार्ड रेशियो भी चेक कर लीजिए, उसी हिसाब से आप फिर लीजिए, ठीक है। आपका अगर इतना कैपेसिटी नहीं है लॉस सहन करने की, तो आप लार्ज कैप में पोजीशन बनाइए, ठीक है। लार्ज कैप का स्टॉक भी बहुत यहाँ पे पोस्ट किया हुआ है, ठीक है। मेरा बताने का वजह वही है, यहाँ पे अच्छा सा गेन अभी पोटेंशियल है। अभी अगर बाय करके हम चलते हैं यहाँ पे spandana में, तो अभी अगर पोजीशन बनाते हैं यहाँ, यहाँ तक चल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक हमें इजीली ये, ये प्राइस मिल सकता है, जो कि बहुत बहुत कम दिन लगेगा, इसका कोई इतना ज़्यादा ड्यूरेशन नहीं है। ये हमें मैक्सिमम सिक्स मंथ्स के बीच में एक टारगेट हिट हो सकता है। देखिए थर्टी टू परसेंट का गेन मिल रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। हम जहाँ पे एक साल की बात कर रहे हैं कि तीस परसेंट का गेन हमें मिलेगा, यहाँ पे यहाँ पे मैक्सिमम सिक्स मंथ्स में एक गेन मिल सकता है। मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्यों बोल रहा हूँ, यहाँ पे देखिए ना, यहाँ पे पीछे देखिए, पीछे का चार्ट देख के फिर बात कीजिए, क्योंकि हम जो भी बात करते हैं तो हमेशा ईयरली रिजल्ट को देख के ही बात करते हैं। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे कितना दिन लगा है, सेवेंटी एट डेज लगा है, ठीक है। इधर देखिए कितना दिन लगा है, इधर अगर कोई किसने भी बाय किया है तो यहाँ पे कितना दिन लगा है, यहाँ पे फिफ्टी फोर डेज लगा है, ठीक है। यहाँ पे भी इतना ही दिन लगेगा, ज़्यादा नहीं लगेगा यहाँ पे। लेकिन वही बात है, अगर आप बाय करके चलते हैं, इसके बाद में भी अगर टेन परसेंट का फॉल आता है, आपको होल्ड करना ज़रूरी है। अगर आप सोचते हैं कि आप ज़्यादा चालाक है कि स्टॉप लॉस लगा के चलेंगे, चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं, स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, फिर बाद आप बाद में आपको समझ में आएगा आप कितना लॉस बियर कर सकते हैं, ठीक है। मेरा ट्रेड में कोई भी स्टॉप लॉस नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ क्लियरली, ठीक है। लेकिन आपके लिए कुछ भी मंजूर है, आपको जो लगता है आप वही कीजिए, ठीक है। कैपिटल आपका है, आपका रिस्क है, आपका रिवार्ड है, ओके, सही है। अगर आप इसी हिसाब से बाई करके चलते हैं, एक अच्छा सा गेन आपको मिल सकता है, थर्टी टू परसेंट का गेन मिल सकता है। अगर थोड़ा सा इसको होल्ड करके चलते हैं तो इसका हमें टारगेट, एक अच्छा सा टारगेट भी, लाइफ टाइम का टारगेट भी मिल सकता है। लेकिन उसके लिए हमें ज़्यादा दिन होल्ड करना पड़ेगा। ऐसा हो सकता है कि दो साल होल्ड करना ज़रूरत पड़ जाए, तो अगर टू इयर्स तक होल्ड करके चलते हैं, एक अच्छा सा गेन हमें मिल सकता है, ठीक है। एक बहुत बढ़िया गेन मिल सकता है, टू ईयर्स में एक बहुत बढ़िया गेन मिल सकता है। देखिए कितना परसेंट का गेन आपको मिल सकता है। देखिए ये कि वन फिफ्टीन परसेंट का गेन मिल सकता है, जहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट का गेन मिल रहा है। अगर टू इयर्स होल्ड करना पड़ जाए तो क्या प्रॉब्लम है मेरे।